तो आज है संडे और फिर से मैं आप लोग के लिए एक ऐसा स्टॉक लेके आया हूँ जिसका मैं ग्राउंड रियलिटी रिसर्च करूँगा और ये स्टॉक का 80 परसेंट से भी ज़्यादा मार्केट शेयर और आप लोग भी इसके सामान को यूज़ करते हैं। मैं बताऊँगा आगे। सबसे पहले मैं बता दूँ, ये कंपनी का शेयर प्राइस दो हज़ार रुपये के आसपास अभी चल रहा है और इसका फ्यूचर में पाँच हज़ार नहीं, दस हज़ार नहीं, पचास हज़ार तक भी शेयर प्राइस जा सकता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि इसका मल्टीपल रीज़न है। आप लोग ये वीडियो को देखो, आप लोग को मजा आने वाला है। तो थंबनेल से ही आप लोग को पता चल गया कि मैप माई इंडिया के स्टॉक के बारे में आज मैं बात करूंगा, यानी कि ग्राउंड रियलिटी रिसर्च करूंगा। मैप माई इंडिया को सी इन्फो सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है। तो मैप माई इंडिया और सी इन्फो सिस्टम दोनों एक ही कंपनी है, आप लोग जैसे समझना चाहो आप लोग समझ सकते हैं। तो आज मैं मैप माई इंडिया का बिजनेस के बारे में, इसके फ्यूचर ग्रोथ के बारे में, साथ ही साथ ग्राउंड रियलिटी रिसर्च और साथ ही साथ मैं इसका फंडामेंटल और इसके साथ ही साथ मैं Technical analysis भी करूंगा। जो लोग चाहते हैं कि इस कंपनी में भी इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, तो वो डाउट क्लियर होने वाला है। आप लोग ये वीडियो को देखना, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैप माई इंडिया का बिजनेस के बारे में बात करें तो ये कंपनी फैब 17 1995 को स्टार्ट हुई थी और ये कंपनी डेटा और टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म सर्विस प्रोवाइडर है। Digital map as a service, software as a service ये कंपनी प्रोवाइड करती है और ये इंडिया की one of the leading advance digital maps provider है। तो ये कंपनी का बिजनेस को देखते हुए आप लोग को समझ में आया कि ये कंपनी डिजिटल मैप्स प्रोवाइडर है, यानी कि मैप्स रिलेटेड ये कंपनी काम करती है। मैं बता दूं ये company 6.5 kilometre of Indian roads cover करती है, जो कि 99% होता है हमारे इंडिया की। ऑलमोस्ट हर जगह ये कंपनी का मैप्स इसके पास डेटाबेस अवेलेबल है, तो इसलिए ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हैं, बहुत कम लोग को पता है। ज़्यादातर आप लोगों को पता है कि स्टॉक मार्केट में बहुत सारे लोग न्यूज़ को सुन के इन्वेस्ट करते हैं, बट ऐसा ऐसा कंपनी बहुत कम लोग को पता है। तो ये कंपनी के पास 99% हमारी इंडिया की मैप से रिलेटेड डेटाबेस है। और मैं बता दूं आप लोग को, ये company 2D, 3D, real time view ये सारी चीज़ प्रोवाइड करती है। कहाँ पर प्रोवाइड करती है, कैसे प्रोवाइड करती है, मैं आगे बताऊंगा। तो अब मैं इस कंपनी के बारे में ग्राउंड रियलिटी रिसर्च बात करूंगा। ये ग्राउंड रियलिटी रिसर्च क्या है मैं बता दूं। आप लोग कार में देखते हैं जो मैप लगा हुआ रहता है इंफोटेनमेंट सिस्टम में, आप लोग जब मैप का यूज़ करते हैं तो वो कौन सी कंपनी की होती है? गूगल नहीं, ज़्यादातर आप बोल सकते हैं ऑलमोस्ट जितनी भी कार बन रही है उसमें मैप माई इंडिया का मैप यूज़ किया जाता है। और आप लोग को मैं बता दूं इसके बड़े बड़े क्लाइंट है, जैसे कि Hyundai, Toyota, ये सारे इसके क्लाइंट है, महिंद्रा एंड महिंद्रा और टाटा, ये सारे इसके क्लाइंट है। और ऑटो सेक्टर से भी अलग, जैसे कि नीति आयोग हो गया, आपका इसरो हो गया, ये सारे भी क्लाइंट है। मैं आगे बात करूंगा। सबसे पहले आप लोग को समझ में आया कि ग्राउंड रियलिटी रिसर्च के हिसाब से कंपनी, यानी कि जो आप लोग कार बहुत सारे लोग के पास जो कार होगा, चाहे हुंडई का हो, टाटा का हो, महिंद्रा एंड महिंद्रा हो, जो उसमें मैप्स आप लोग जो देखते हैं ना, वो मैप माई इंडिया का होता है, यानी कि सी इन्फो सिस्टम का होता है। तो आप लोग कभी सोचे थे? नहीं ना। और मैं बता दूं, मैं पर्सनली हुंडई का कार है, उसमें मैप माई इंडिया का ही मैप्स का यूज़ किया गया है। और इसमें इसका 80% का मार्केट शेयर है, 80% टू 90% का मार्केट शेयर है। और इसके साथ ही साथ कंपनी का 54% का revenue ऑटोमोटिव सेक्टर से आता है। और मैं बता दूं, इसके टॉप 54 ऐसे क्लाइंट है जिससे इसका revenue 80% का आता है। तो सोच रहे हैं आप, कंपनी का जो ज़्यादातर revenue ऑटोमोटिव सेक्टर से आता है। तो चलिए अब मैं आपको कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ के बारे में बात करता हूँ कि कंपनी को कैसे फ्यूचर ग्रोथ में, यानी फ्यूचर में कैसे फ़ायदा हो सकता है। आप लोगों को ग्राउंड रियलिटी रिसर्च समझ में आ गया कि ग्राउंड में जो चीज़ हो रहा है, ग्राउंड में जो चीज़ हम लोग यूज़ कर रहे हैं वही है ग्राउंड रियलिटी रिसर्च, समझ रहे हैं ना। तो अब मैं फ्यूचर ग्रोथ के बारे में बात करता हूँ। तो सबसे पहला जो फ्यूचर ग्रोथ है इसका कि कंपनी, आप लोग को पता है आने वाला फ्यूचर क्या है, ईवी है। तो ईवी में जो ईवी कार में बहुत सारे चीज़, ऐसे चीज़ यूज़ किए जाएंगे एडवांस और उसको प्रीमियम बनाने के लिए, जिससे ये कंपनी को फ़ायदा हो सकता है। ये कंपनी का जो सेकेंड फ्यूचर ग्रोथ है वो है स्पेस टेक्नोलॉजी। आप लोग को मैं बता दूं, जो चंद्रयान सैटेलाइट को लॉन्च किया गया था उसमें किसका मैप यूज़ किया गया था, मैप माई इंडिया का। तो आप लोग जैसे जानते ही हैं, देखो जो मैप माई इंडिया क्या करती है ना, स्पेस टेक्नोलॉजी को अपना मैप शेयर करती है और उसके बदले जो इसरो है, जैसे कि मैंने कहा मैप माई इंडिया का क्लाइंट कौन है, इसरो। तो इसरो क्या करती है, मैप को इम्प्रूव करने के लिए जो इसरो भी बहुत सारे चीज़ का हेल्प करती है मैप माई इंडिया का। तो इससे क्या हो रहा है, इसरो को भी फ़ायदा हो रहा है और मैप माई इंडिया को भी फ़ायदा हो रहा है। और आप लोगों को पता है इन दिनों काफ़ी ज़्यादा सैटेलाइट बोल लो, बहुत सारी चीज़ में रिसर्च किया जाता है। तो आप लोगों को पता है कि ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च होंगे तो फ़ायदा किसको है, मैप माई इंडिया को, क्योंकि मैप माई इंडिया क्या करती है, मैप्स को शेयर करती है। तो इस कारण से स्पेस टेक्नोलॉजी से भी कंपनी को अच्छा फ्यूचर ग्रोथ दिख रहा है और अच्छा profit हो सकता है। फिर उसके बाद जो थर्ड फ्यूचर ग्रोथ दिख रहा है कि यह कंपनी चाहती है कि डिफेंस सेक्टर को मदद करना, चाहती है कि आर्मी और नेवी का जो लैंडस्केप या बॉर्डर है उसे अच्छा इम्प्रूव करना, कि बॉर्डर में क्या करना चाहिए क्या नहीं, उसके थ्रू वो मैप को प्रोवाइड करे आर्मी और नेवी को, ताकि जो आर्मी वाले हैं और नेवी वाले हैं उन्हें मैप के थ्रू समझ में आए कि बॉर्डर में क्या-क्या चीज़ करनी चाहिए और बहुत सारे चीज़ का वो लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ डिफेंस सेक्टर से भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आ सकता है। कंपनी का फोर्थ फ्यूचर ग्रोथ के बारे में बात करें वो है टू व्हीलर सेगमेंट। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप लोग को पता है ओला इन दिनों काफ़ी ट्रेंडिंग में छाया हुआ है। तो ओला ने एक ऐसा फीचर्स लॉन्च किया था जिसमें ओला के जो स्कूटी है ना उसमें मैप्स आ रहा था, मतलब कि मैप्स का फीचर्स दिया हुआ था। तो ये कंपनी को कैसे फ़ायदा हो सकता है। हालांकि मैं बता दूं, मैप माई इंडिया ने ये एलिगेशन लगाया था ओला के ऊपर कि ओला ने इसका मैप को चोरी किया है, यानी कि mapmyindia का मैप को चोरी किया है, यानी कि इसके डेटा को चोरी किया है। तो ये न्यूज़ को आप लोग आगे गूगल में सर्च कर सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब कि ओला ने जैसे अपने टू व्हीलर सेगमेंट में यानी कि स्कूटी में मैप्स का यहाँ फीचर्स लाया, तो हो सकता है, मैं बता दूँ, एक बाइक रिसेंटली लॉन्च हुआ था हार्ली डेविडसन, उसमें मैप्स का यूज़ किया गया था और वो मैप किसका था, mapmyindia का। तो देखो कार सेगमेंट में तो 80 परसेंट का मार्केट शेयर है, हर कार में जो मैप्स का यूज़ किया जाता है mapmyindia का। तो हो सकता है कि टू व्हीलर सेगमेंट में भी ज़्यादा से ज़्यादा जो मैप का यूज़ किया जाए वो mapmyindia का किया जाए। और कौन है, ओला का तो नहीं ना, ओला तो अपनी स्कूटी में ही करेगी। देखते हैं आगे क्या हो सकता है। सबसे पहले बता दूँ, ये कंपनी को टू व्हीलर सेगमेंट से भी अच्छा रिस्पॉन्स मिल सकता है। कंपनी का फिफ्थ फ्यूचर ग्रोथ के बारे में बात करें वो है मेपल्स। देखो गूगल मैप आप लोग यूज़ करते हैं अपने फ़ोन में, तो mapmyindia ने भी कस्टमर के लिए अपने कस्टमर, वैसे मैं बता दूँ mapmyindia सिर्फ बी टू बी काम करती है, यानी कि बिजनेस टू बिजनेस। तो वो बिजनेस टू बिजनेस काम करती है, यानी कि इसका मतलब कि वो कंपनी फ्लिपकार्ट से काम करती है, फ़ोनपे से काम करती है, हुंडई, टोयोटा, महिंद्रा महिंद्रा बड़े बड़े कंपनी के साथ काम करती है, कस्टमर के साथ नहीं। और गूगल क्या है, गूगल का मैप्स बी टू सी है, business to customer, company customer के लिए काम करती है। तो इसी को देखते हुए mapmyindia ने भी कस्टमर के लिए एक ऐप लॉन्च किया था मैप प्लस, जिससे कस्टमर भी मैप्स को यूज़ कर सके। तो मैपल्स की कुछ खास बात मैं बता दूँ, एक टाइम में ऐसा हुआ था ना, जब मैप्स कोई सर्च करता था प्ले स्टोर में तो मैपल्स सबसे पहले आता था और सबसे ज़्यादा डाउनलोडिंग दिखाता था। तो मैं एक ओवरव्यू मैपल्स का खास फीचर्स के बारे में दे देता हूँ। ये है ना, आप लोग कुछ भी मैप में डेस्टिनेशन कुछ भी सर्च करोगे ना तो वहाँ पर बता देगा कि ये खर्चा कितना आएगा वो रास्ता में जाने के लिए। तो मान के चलो मुझे बाई रोड कोलकाता जाना है, तो मुझे पता चल जाएगा कि इस रोड से कितना कॉस्ट आएगा। और उसके साथ ही साथ मैपल्स में ये भी बताता है कि ब्रेकर कहाँ है। सोच रहे हो कि बहुत सारे लोग के साथ प्रॉब्लम होता है जो गाड़ी चलाता है, ब्रेकर पता नहीं चलता, स्पीड में रहता है ब्रेकर से जंप कर जाता है। वो मेरे साथ भी होता है, मैं जब कार चलाता हूँ तो बहुत टाइम ऐसा होता है कि मुझे ब्रेकर पता ही नहीं चलता। तो इसमें मैपल्स में क्या है कि ब्रेकर अलर्ट दे देता है कि यहाँ ब्रेकर है। इससे और उसके साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आप लोग मेपल्स का यूज़ करके, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, बता दे रहा हूँ। मेपल्स इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि mapmyindia ने काफ़ी खास फीचर्स दिया हुआ है, इसलिए मैं बता रहा हूँ, आप लोग एक बार जाके देख सकते हैं। तो ये पांच फ्यूचर ग्रोथ है जो कंपनी को काफ़ी अच्छा फ्यूचर ग्रोथ होने में हेल्प कर सकता है। और इसके साथ ही साथ कंपनी चाहती है कि फाइनेंशियल ईयर 2028 तक में 1000 करोड़ का revenue करना। अभी 300 करोड़ का revenue है, कंपनी चाहती है कि 1000 करोड़ का revenue करना फाइनेंशियल ईयर 2028 तक में, जो कि होता है 35 से लेकर 40 परसेंट का सीएजीआर से ग्रो करना। अब मैं आपको कंपनी के मोट के बारे में बात करता हूँ। ये मोट होता क्या है, M O A T. मोट का मतलब सिंपली ये होता है कंपनी के पास कुछ ऐसा चीज़ जो कि इसके कॉम्पिटिटर के पास नहीं है।
उसी को मोट बोला जाता है। एक तरह से एडवांटेज बोल सकता है कंपनी के पास क्या क्या एडवांटेज है। मैं बता दूं, सबसे पहला एडवांटेज है कि सबसे पहले तो ये कंपनी ओल्ड प्लेयर है, काफ़ी पुराना खिलाड़ी है। उसके साथ ही साथ कंपनी के पास काफ़ी लार्ज नंबर में डेटाबेस है, हर एक गली से लेके बड़े बड़े रोड तक का इसके पास डेटाबेस है। तो मैं तो इससे कम्पीट करने में बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि इसके पास जो डेटाबेस है ना वो काफ़ी रिसर्च से किया जा रहा है और काफ़ी सालों के मेहनत से किया गया है। इसके साथ ही साथ कंपनी के पास एक खास एडवांटेज है कि गवर्नमेंट भी चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैप mapmyindia का यूज़ हो। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, सबसे पहले मैं बता दूँ, स्पेस टेक्नोलॉजी में अगर सोच लो जो सैटेलाइट में विदेश की यानी कि गूगल का मैप यूज़ किया जाएगा तो गूगल मैप देखो हो गया, वो बाहर देश की कंपनी हो गई गूगल। तो अच्छा क्या होगा, इंडिया का मैप यूज़ किया तो उससे क्या होगा, डेटा सिक्योर होगा, चाहे वो स्पेस टेक्नोलॉजी हो चाहे वो डिफेंस सेक्टर हो। तो गवर्नमेंट चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा mapmyindia यानी कि इंडिया का ही मैप ये सारी चीज़ में यूज़ हो, तो ये एक एडवांटेज है कंपनी के लिए। और मैं बता दूं, जो इंडिया के ऑटोमोटिव सेक्टर से जो मैन्युफैक्चरिंग होता है, जो हमारे इंडिया के जो कार बनाने वाली कंपनी है, वो क्या चाहेगी, विदेश का यूज़ करना या हमारे इंडिया का यूज़ करना। ऑब्वियसली सी बात है, कौन नहीं चाहेगा कि अपना ही देश का सामान यूज़ किया जाए। तो अब मैं बात करता हूँ कंपनी का कॉम्पिटिटर कौन कौन है। सबसे पहला है गूगल। देखो गूगल है ना बी टू सी काम करती है, यानी कि बिजनेस टू कस्टमर, कस्टमर के लिए वो काम कर रही है। और mapmyindia का कर रही है, ये बी टू बी भी काम कर रही है और बी टू सी भी काम कर रही है। बी टू बी मतलब कंपनी के लिए भी और बी टू कस्टमर के लिए भी। बी टू सी मतलब कि मैपल्स, जैसे मैंने ऐप का एग्जांपल लिया, और बी टू बी मतलब कि जैसे फ़ोनपे हो गया, H D F C bank हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, आपका बोल सकते हैं हुंडई हो गया, टाटा हो गया, ये सारे लोग के लिए। तो देखो गूगल अभी तो बी टू सी काम कर रही है, अगर ये बी टू बी में भी आ गई तो इससे mapmyindia को तगड़ा कंपटीशन मिलने वाला है। और ओला, ओला देखो ऐसे तो एलिगेशन लगा दी है mapmyindia की, जो ओला यूज़ कर रहा है मैप, वो mapmyindia का ही डेटा यूज़ कर रहा है। तो ऐसा होता है तो ओला तो फ्लॉपी हो जाएगा, अगर ऐसा नहीं होता है तो ओला से भी अच्छा इसको कॉम्पिटिशन मिल सकता है। तो देखते हैं आगे, बट इतना ज़्यादा डेटाबेस कलेक्ट करना ओला के लिए इतना आसान बात नहीं है। और हाँ, और एक चीज़ है जो कि आप लोग न्यूज़ में सुने होंगे कि जो डिलीवरी होगा वो किससे होगा, ड्रोन के थ्रू होगा। तो ड्रोन के थ्रू होगा तो ड्रोन में तो अच्छा मैप होना ज़रूरी है ना, तो किसका यूज़ होगा, mapmyindia का ही। तो बहुत सारे रीज़न ये mapmyindia का एक तरह से बोल सकते हैं मोनोपोली चलता है। अस्सी परसेंट का मार्केट शेयर कोई सेगमेंट हुआ है, ये काफ़ी बड़ी बात है। तो अब मैं कंपनी के, आप लोग ये समझिए थे कंपनी क्या है, क्या काम करती है, कंपनी बस क्या एडवांटेज है, कंपनी का ग्राउंड रियलिटी रिसर्च समझिए। तो अब मैं कंपनी का फंडामेंटल्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है कि नहीं, कंपनी प्रॉफिट कमा भी रही है कि नहीं। तो चलिए मैं आपको मोबाइल स्क्रीन में कंपनी का फंडामेंटल्स के बारे में बताता हूँ। सी इन्फो सिस्टम लिमिटेड का फंडामेंटल्स के बारे में बात करें तो मार्केट कैपिटल आप लोग देख सकते हैं ten thousand nine hundred sixty six crore का है। और ये सी इन्फो सिस्टम लिमिटेड का मतलब mapmyindia, इसे दो नाम से जाना जाता है।
स्टॉक पी देखो 79 का चल रहा है, इंडस्ट्री पी देखो 38 का चल रहा है, यानी कि इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी ज़्यादा है, यानी ये कंपनी का जो शेयर प्राइस चल रहा है वो काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। देखो करंट प्राइस अभी टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास चल रहा है। आर ओ सी और आर ओ ई देखो दोनों फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा है। अगर किसी कंपनी का आर ओ सी और आर ओ ई फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा रहता है तो वो कंपनी अच्छी मानी जाती है। डेप्ट देखो 25 करोड़ का है, नेट प्रॉफिट 138 करोड़ का है, डेप्ट इक्विटी 0.04 है, यानी कि डेप्ट इक्विटी काफ़ी कम है, एक से काफ़ी नीचे है। अगर किसी कंपनी का डेप्ट इक्विटी वन से नीचे रहता है तो वो कंपनी अच्छी मानी जाती है, यानी कि अपनी डेप्ट को इजीली चुका सकती है। बट यहाँ डेप्ट नहीं है, डेट फ्री कंपनी है। प्रोमोटर होल्डिंग 52 परसेंट की है। अगर किसी कंपनी का प्रोमोटर होल्डिंग 40 या 50 परसेंट से ज़्यादा रहता है तो वो कंपनी अच्छी मानी जाती है। यहाँ पर आप लोग देखो फ्री कैश फ्लो 45 करोड़ के पास पड़ा हुआ है कंपनी के पास, और डिविडेंड यील्ड देखो 0.17 परसेंट का है। ये कंपनी का प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करें तो प्रोज का मतलब कंपनी की पॉजिटिव बात है, कॉन्स का मतलब कंपनी की नेगेटिव बात है। Company is almost debt free company है। Company good profit growth 44 percent C H over last five years में, और कंपनी का हेल्दी डिविडेंड पे आउट है 17 परसेंट का। और कॉन्स के बारे में बात करें तो stock is trading 16 times its book value, अपने बुक वैल्यू से ये ज़्यादा सिक्सटी टाइम्स ट्रेड कर रहा है, और प्रोमोटर होल्डिंग ने लास्ट क्वार्टर में अपना 0.93 परसेंट होल्डिंग घटाया है। ये कंपनी का quarterly wise profit and loss के बारे में बात करें तो जून 2024 में देखो कंपनी को 36 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, और पिछले साल के जून 2023 में देखो 32 करोड़ का हुआ था, यानी कि 4 करोड़ बढ़ा है। ये कंपनी का year on year profit loss के बारे में बात करें तो 2019 से देखो कंपनी का नेट प्रॉफिट लगातार इंक्रीज हो रहा है। और इसका सबसे खास बात मैं बताऊं, देखो इसका सेल्स तो बढ़ ही रहा है, इसके साथ ही साथ आप लोग ये देखो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, यहाँ देखो 19 परसेंट का था 2019 में, फिर 20 परसेंट हुआ, फिर 34 परसेंट हुआ, फिर 43, 42, 41, 40 परसेंट, यानी कि कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर किसी कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 20 या 30 परसेंट रहता है वो कंपनी काफ़ी अच्छी मानी जाती है। बट यहाँ पर देखो 40 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। और यहाँ मैं आप लोगों को दिखा दूँ, देखो यहाँ पर एक चीज़ देखो, ये 2024 का है, फाइनेंशियल 2023 से लेकर 2024 कंपनी को 134 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। बट यहाँ देखो जो टीटीएम लिखा है ना, ये फाइनेंशियल ईयर 2024 से लेकर 2025 तक का है, यानी कि अभी सितंबर चल रहा है, सितंबर के डेटा के हिसाब से कंपनी को 138 करोड़ प्रॉफिट हो ही गया है। मतलब कि एक साल में कंपनी ने 134 करोड़ कमाया। और यहाँ आप लोग बोल सकते हैं कंपनी ने सिर्फ छः महीने में ही 138 करोड़ कमा लिया है, यानी कि इस साल कंपनी को ज़बरदस्त प्रॉफिट होने वाला है। ये कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में बात करें तो यहाँ देखो प्रोमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को यहाँ पर थोड़ी सी घटाई है, और यहाँ एफ I I's ने भी अपनी होल्डिंग को थोड़ी सी घटाई है, और बट यहाँ जो डी I है, यानी कि म्यूचुअल फंड बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन हमारे इंडिया के, उसने अपने होल्डिंग को यहाँ बढ़ाई है। तो आप लोगों ने कंपनी का बिजनेस और कंपनी का fundamentals देख लिया, आप लोग को कंपनी फंडामेंटली भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब मैं बता दूं, जो लोग चाहते हैं कि ये कंपनी को खरीदने का ये सही टाइम है कि नहीं, तो उसके लिए Technical analysis मुझे करना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको चार्ट में ले जाकर इसका Technical analysis करते हैं और देखते हैं ये कंपनी को खरीदने का ये सही टाइम है कि नहीं। तो चलिए मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं। तो मैंने यहाँ पर सी इन्फो सिस्टम का चार्ट खोला हुआ है और डेली टाइम फ्रेम में खोला हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ कुछ पिछले कुछ महीने से देखो कंपनी का share price आप लोग बोल सकते हैं, यहाँ पर 2000 मई से कंपनी का share price लगातार ऊपर जा रहा था, ये देखो आप लोग। फिर उसके बाद यहाँ पर एक हाई मारा, हाई मारने के बाद फिर डाउन हुआ, फिर यहाँ पर एक हाई मारा, फिर यहाँ पर डाउन हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पर सिंपली मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ, यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लेता हूँ। मुझे यहाँ पर दिख रहा है यहाँ से कंपनी सपोर्ट लेता है, तो मैं यहाँ पर सपोर्ट ड्रॉ कर लिया। मैं यहाँ पर सिंपली आप लोग को रेजिस्टेंस ड्रॉ करके दिखाता हूँ कि कंपनी ने अपने हाई कहाँ पर टच किया है। तो कंपनी का हाई देखो यहाँ पर है, ये देख रहे हो, ये रहा कंपनी का हाई, ये रहा, ये रहा पहला कंपनी का हाई, और उसके बाद यहाँ पर और एक था रेजिस्टेंस कंपनी का ये वाला। तो मैंने यहाँ पर रेजिस्टेंस और सपोर्ट को ड्रॉ कर लिया। अब देखो यहाँ से होगा क्या, यहाँ पर देखो मैंने कंपनी का सपोर्ट, ये है सपोर्ट लेवल सोलह सौ इक्कीस रुपया, और ये कंपनी का रेजिस्टेंस है। यहाँ पर देखो कंपनी ने ये रेजिस्टेंस को ब्रेक किया था और यहाँ सेकेंड रेजिस्टेंस है ये वाला। अब देखो हो क्या रहा है, यहाँ पर कंपनी ना यहाँ से ऊपर तो गया, ये रेजिस्टेंस को भी ब्रेक कर दिया पहला वाला रेजिस्टेंस को, फिर यहाँ पर नीचे आ रहा है। तो यहाँ से हो सकता है कंपनी का भी share price दो हज़ार रुपया चल रहा है, तो हो सकता है ये सोलह सौ रुपये के पास है और यहाँ से फिर यहाँ से रिवर्स करे, ये दो पॉसिबिलिटी हो सकता है, या तो कंपनी का share price फिर से यहाँ ब्रेक करके ये सेकेंड रेजिस्टेंस को ब्रेक करे, या नहीं तो ये नीचे आएगा यहाँ पर। तो मैं आप लोगों को सिंपल से बता दूँ, कोई भी स्टॉक में परफेक्ट कैसे एंट्री लेना है उसके लिए मैंने एक स्ट्रैटेजी बताया है एस वी ए पी, यानी कि स्वैप स्ट्रैटेजी, जिसमें मैंने बताया कि प्राइस एक्शन प्लस इंडिकेटर को लगाकर कैसे आप लोग एक ऐसे टाइम में स्टॉक में घुसेगा जिस टाइम वो स्टॉक भागना स्टार्ट हो जाए, तो वो कैसे पता लगेगा। तो ये वीडियो आप लोग जाके देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ। बट अभी क्या, यहाँ पर मैं एक सिंपल इंडिकेटर का यूज़ करता हूँ जो कि है सुपर ट्रेंड। मैं मैं सिंपली इसको विजिबल कर ले रहा हूँ। तो यहाँ देखो जैसे ही मैंने विजिबल किया तो यहाँ पर देखो अभी सुपर ट्रेंड है ना, हम लोग को रेड दिखा रहा है, रेड कलर का। अगर ग्रीन कलर का आता हुआ तो company share price up trend में यहाँ से ऊपर जाएगा, बट यहाँ पर रेड दिखा रहा है, यानी कंपनी का share price अभी डाउन ट्रेंड में। तो क्या हम लोग यहाँ पर अभी ये राइट टाइम हम लोग को बाय करने के लिए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि डाउन ट्रेंड में दिमाग ही नहीं लगाना है। तो मेरे हिसाब से अभी Technical analysis करते हुए कि अभी इस शेयर में इन्वेस्ट करने का ये सही टाइम नहीं है। सही टाइम कैसे पता चलेगा वो स्वैप स्ट्रेटजी देख लेना, आप लोगों को ईजिली समझ में आ जाएगा और आप लोग पता कर लोगे कि सही टाइम क्या है। एक तो आप लोगों को पता चल गया कि कंपनी अभी डाउन ट्रेंड में आएगा, यानी कि सपोर्ट में आएगा और फिर यहाँ से ऊपर जा सकता है, तो ये भी आप लोग ले सकते हैं, पर ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ आपको ट्रेड लेना है तो ये वाला वीडियो जाके देख लेना। मेरे Technical analysis के हिसाब से सी इन्फो सिस्टम यानी कि MapmyIndia का बाय करने का ये सही टाइम नहीं है। तो आप लोगों ने Technical analysis में देखा कि कंपनी को खरीदने का ये सही टाइम नहीं है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, बहुत सारे लोग जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो उनके लिए कोई भी परफेक्ट टाइम नहीं होता कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए, हर टाइम ही परफेक्ट है। और जो लोग वैल्यू इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं तो उनको एक अच्छा रिसर्च करना पड़ेगा कि कौन सा प्राइस में खरीदे। वो लोग को देखना होगा कि कंपनी थोड़ा सस्ता में मिल जाए, यानी कि मार्केट थोड़ा गिरे और ये स्टॉक हमें सस्ता मिल जाए। तो जो लोग वैल्यू इन्वेस्टिंग और लॉन्ग टर्म करना चाहते हैं तो उनके लिए कोई भी परफेक्ट टाइम नहीं है। और जो लोग चाहते हैं कि ये स्टॉक में तभी इन्वेस्ट करें जब से शेयर प्राइस भागने लगे, तो मैं बता दूं मैंने एक स्ट्रैटेजी बताया है, स्वैब स्ट्रैटेजी। आप लोग वो वीडियो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, जिससे आप लोगों को पता चल जाए कंपनी को खरीदने का सही टाइम कौन सा होता है। तो ये आप लोग देख सकते हैं। तो ये कंपनी मुझे बिजनेस वाइज तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगी और फंडामेंटली भी। रही बात ये कंपनी को अभी खरीदने की, तो मेरे हिसाब से अभी नहीं खरीदना चाहिए, थोड़ा गिरने दो तब खरीदना चाहिए। तो मैं बता दूं ये कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है, आप लोग चाहें तो ये अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। बट ये वीडियो सिर्फ एडुकेशन पर्पज़ के लिए, मैं इसमें कोई भी शेयर को बाय और सेल का रिकमेंडेड नहीं कर रहा हूँ। अगर इन्वेस्ट करते हैं तो सिर्फ अपने रिस्क पर करें, और हाँ, इन्वेस्ट करने से पहले एक बार खुद से रिसर्च जरूर करें। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, मैं हर संडे ऐसा ही स्टॉक लेके आता हूँ जो कि ज़्यादातर न्यूज़ में नहीं रहता है और बड़े-बड़े इन्वेस्टर यही सारे स्टॉक में इन्वेस्ट करके रखते हैं। तो इसी तरह का मैं स्टॉक लेके आता हूँ हर संडे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।